हलो दोस्तों हमारे डॉग वर्सेज डॉग की सीरीज में आज हम बात करेंगे बुल्ली कुटा वर्सेज बॉयर बॉयल के बारे में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों ये दोनों ही डॉग ब्रीट बहुती ज़्यादा लोयल और प्रेटेक्टिव होती है बुल्ली कुता गार्डिंग के मामले में बहुत ही अच्छे होते हैं इन्हें जादा तर दिल्ली, पंजाब और हरियाना में यूज किया जाता है इनका सबसे जादा इस्तमाल फार्माउस गार्डिंग या फिर खेतों की रखवाली के लिए किया जाता है बॉयल बॉल का जादा तर इस्तमाल साउथ अफरिका में किया जाता है इन्हें साउथ अफरिकन मैस्टी भी कहा जाता है दोस्तों अगर बॉयल बॉल एक से जादा की संक्या में हो तो अपनी फैमिली को लोयन से भी प्रोटेक करने की ताकत रखते हैं बात करें अगर इंटे aggression ना हो दोस्तों ये दोनों ही dog breed इतनी strong होती है कि अगर ये किसी street dog या इंसान पर attack कर दे तो उनकी जान ले सकते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखते हुए इन्हें proper socialize करवाना पड़ता है ताकि वो बेवज़ किसी पर भी attack ना करें बात करें अगर space की तो इन दोनों ही dog dog breed को बड़े space की जरूरत होती है ये छोटे घर या apartment में नहीं रह पाते क्योंकि ये large size dog breed है इन्हें घूमने फिरने और exercise करने के लिए एक बड़े space की जरूरत होती है बात करें अगर इनकी grooming की तो इनका coat short होता है जिस वज़े से इनकी grooming में आपको ज़्यादा परेशान न देखने को मिल जाएंगे जैसे कि hip dysplasia, elbow dysplasia, skin problem और ear infection जैसे problems देखने को मिल सकते हैं दोनों ही dog breed का life span 10-12 साल तक का होता है अगर इनकी अच्छे से care ना की जाए तो इनका life span कम याने की 8-10 साल तक का भी हो सकता है